नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी दोस्तों का HRI NEWS पर बहुत बहुत स्वागत करते हैं। सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप लोगों के लिए लेकर के एक बार फिर से हाजिर हैं। जहां पर चलेंगे पहली बड़ी अपडेट में बताएंगे 2024 के लोकसभा चुनाव में क्षेत्रीय पार्टियां रहेंगी अहम, बोले हैं मशहूर अर्थशास्त्री अमर्त्य सेन। बताया है कि इस नेता में है पीएम बनने की काबिलियत, क्या कुछ कहना है आगे जानेंगे खबर को विस्तार से। तो वहीं दोस्तों इसके साथ ही आप लोगों को बताएंगे बीजेपी की दिग्गज नेता पंकजा मुंडे को उद्धव ठाकरे गुट में शामिल होने का मिला है ऑफर। तो वहीं बताएंगे जम्मू कश्मीर में भारत जोड़ो यात्रा की तैयारियां हैं जोरों शोरों पर। मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव से पहले हलचल देखने को मिल रही है। यहां पर दिग्गज नेता शामिल हुआ है congressparty में। इसी प्रकार की तमाम बेहद बड़ी खबरें आप तक आगे इसी वीडियो के माध्यम से पहुंचाएंगे। तो वहीं दोस्तों अगर आप लोग भी bharatjodoyatra के समर्थन में खड़े हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके पास में ही बने बेल के आइकन को जरूर दबाइएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा जय हिंद जय भारत। पहली बड़ी खबर बताते चले आप लोगों को, 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर के बोले हैं मशहूर अर्थशास्त्री अमर्त्य सेन। कहा क्षेत्रीय पार्टियां रहेंगी अहम, mamata Banerjee में है पीएम बनने की काबिलियत। खबर बताते चलें, नोबेल पुरस्कार विजेता मशहूर अर्थशास्त्री अमर्त्य सेन का कहना है कि 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव में कई क्षेत्रीय पार्टियां अहम भूमिका निभाएंगी। उन्होंने कहा है कि यह सोचना गलती होगी कि 2024 के लोकसभा चुनाव में भाजपा एकतरफा जीत हासिल करेगी। इसके साथ ही अमर्त्य सेन ने यह भी कहा है कि कांग्रेस काफी कमजोर हो चुकी है, लेकिन धीरे-धीरे वह यहां पर मजबूत हो रही है। उसकी ताकत राष्ट्रव्यापी दृष्टिकोण है जो किसी अन्य पार्टी के पास नहीं है। नोबेल पुरस्कार विजेता अमर्त्य सेन ने यह भी कहा है कि टीएमसी की मुखिया mamata Banerjee में देश की प्रधानमंत्री बनने की काबिलियत है। अमर्त्य सेन ने कहा है कि 2024 के लोकसभा चुनाव में कुछ क्षेत्रीय पार्टियां अहम भूमिका निभाएंगी, इनमें डीएमके, टीएमसी जैसी पार्टियां शामिल हैं। अमर्त्य सेन ने समाजवादी पार्टी को भी अहम बताया है। उन्होंने कहा है कि यह सोचना गलती होगी कि कोई भी पार्टी भाजपा की जगह नहीं ले सकती है। इसके साथ ही उनका कहना है कि मुझे लगता है कि अगर विपक्षी राजनीतिक पार्टियां कोशिश करती हैं तो वह भाजपा को टक्कर दे सकती हैं। इसके साथ ही उनका कहना है कि mamata Banerjee में भारत का अगला प्रधानमंत्री बनने का मादा है। ये यहाँ पर बड़ा बयान आया है नोबेल विजेता अमर्त्य सेन की तरफ से। इसके साथ ही एक और बड़ी खबर आप लोगों को बताते चलें, बीजेपी की दिग्गज महिला नेता पंकजा मुंडे को उद्धव गुट में शामिल होने का मिला है ऑफर। जी हां दोस्तों, खबर बताते चलें, पिछले कुछ दिनों से भारतीय जनता पार्टी की महिला नेता पंकजा मुंडे के बीजेपी से नाराज होने की खबरें सार्वजनिक तौर पर आती रही हैं, लेकिन वह कई बार कह चुकी हैं कि वह पार्टी से नाराज नहीं है। दरअसल आप लोगों को बताते चलें, पंकजा मुंडे बीजेपी में काफ़ी बड़ी नेता हैं महाराष्ट्र के अंदर और उनको मंत्रिमंडल में जगह नहीं दी गई। इसके चलते वह यहाँ पर भाजपा से नाराज़ बताई जा रही हैं, जिसके बाद उद्धव गुट ने पंकजा मुंडे को ऑफ़र दिया है उद्धव गुट में शामिल होने का। तो वहीं एक और बड़ी खबर बताते चलें। जम्मू कश्मीर में bharatjodoyatra की तैयारियाँ शुरू हो चुकी हैं। आयोजन स्थल का केंद्रीय कमेटी ने लिया है जायजा। जी हां दोस्तों, आगामी 19 जनवरी को जम्मू कश्मीर में दाखिल होने वाली bharatjodoyatra को लेकर के कांग्रेस की तैयारियाँ अब जोर शोर से चल रही हैं। बताते चलें, लखनपुर में केंद्रीय कमेटी के वरिष्ठ टीम के सुशांत मिश्रा और बैजू जी ने तैयारियों का जायजा लिया है। बताते चले, प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सदस्य पंकज शर्मा ने बताया है कि लखनपुर में यात्रा का पहला पड़ाव स्थल पर भव्य कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा और जम्मू कश्मीर में जोर शोर से तैयारियाँ चल रही हैं। bharatjodoyatra को लेकर के एक और अपडेट आ रही है। कांग्रेस के नेता शशि थरूर बोले, 2024 में बहुमत नहीं हासिल कर पाएगी भाजपा, राज्यों की तरह केंद्र से भी जाएगी सत्ता। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता शशि थरूर ने दावा किया है कि भाजपा के लिए 2019 की चुनावी जीत को 2024 में दोहराना पूरी तरह से असंभव है। यहां पर सांसद शशि थरूर ने कहा है कि जब भाजपा कई राज्यों को खो सकती है तो केंद्र की सत्ता को खोना असंभव नहीं है। थरूर ने आगे कहा है कि भाजपा ने 2019 के लोकसभा चुनाव में काफी अच्छा प्रदर्शन किया था और उस समय उसके पास हरियाणा, गुजरात, राजस्थान की हर सीट थी और यहां तक कि बिहार, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र में एक सीट को छोड़ करके सभी और पश्चिम बंगाल में 18 सीटें थी, लेकिन अब उन सभी परिणामों को दोहराना पूरी तरह से असंभव है और 2024 में बहुमत से नीचे गिरना पूरी तरह से संभव है। इतना ही नहीं, शशि थरूर ने आगे कहा है कि भाजपा को 50 सीटों का नुकसान होना तो तय है और विपक्ष को भी इस बार काफी अच्छा फायदा होगा लोकसभा चुनाव में। दोस्तों, इस खबर पे आप लोगों की क्या कुछ राय है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। एक और अपडेट आ रही है। मध्य प्रदेश में अभी से ही विधानसभा चुनाव को लेकर के हलचल तेज। Retired DSP Rachhpal Singh Yadav congress party में हुए शामिल। जी हां दोस्तों, मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव की सुगबुगाहट अभी से ही शुरू हो गई है। इसी कड़ी में रिटायर्ड डीएसपी रक्षपाल सिंह यादव अपने सहयोगी वरिष्ठ पदाधिकारियों के साथ में प्रदेश अध्यक्ष कमलनाथ के समक्ष congressparty में शामिल हो गए हैं। छतरपुर जिले के कई थानों के थाना प्रभारी रहे और जनता से सीधे जुड़े होने का फायदा उठाते हुए लोकप्रियता को भुनाने के चलते रिटायर्ड डीएसपी रक्षपाल सिंह यादव आगामी विधानसभा चुनाव में बड़ा मलहरा विधानसभा क्षेत्र के प्रबल दावेदार माने जा रहे हैं और इस दौरान बड़ी संख्या में लोगों ने congressparty की सदस्यता भी ली है। इसके साथ ही एक और बड़ी खबर जान लेते हैं।
कांग्रेस ईवीएम विरोधी नहीं है, लेकिन चुनाव आयोग की भी जिम्मेदारी है। कांग्रेस के नेता दिग्विजय सिंह की तरफ से आया है बड़ा बयान। क्या कुछ है पूरा मामला, खबर बताते चलें। कांग्रेस मुख्यालय में ईवीएम और 30 करोड़ प्रवासी वोटरों को लेकर के एक बड़ी बैठक हुई। बैठक में कांग्रेस के वरिष्ठ नेता दिग्विजय सिंह, जयराम रमेश और विवेक तन्खा ने विशेषज्ञों के साथ में करीब डेढ़ घंटे तक बैठक की है। बैठक के बाद दिग्विजय सिंह ने कहा कि कांग्रेस ईवीएम विरोधी नहीं है, लेकिन उसको लेकर के लोगों के मन में जो भी संदेह है उसे चुनाव आयोग को दूर करना ही पड़ेगा। बैठक में एक बड़ा मुद्दा 30 करोड़ प्रवासी मतदाताओं का भी था। दिग्विजय सिंह ने इस आंकड़े पर सवाल उठाते हुए कहा है कि ये आंकड़ा आखिर चुनाव आयोग के पास कैसे आया। इसके साथ ही दिग्विजय सिंह ने कहा है कि कांग्रेस ईवीएम विरोधी नहीं है, लेकिन उसको लेकर के जो संदेह है वह स्वाभाविक है। उन्होंने कहा है कि चुनाव आयोग को ये बताना चाहिए कि ये मशीन स्टैंड अलोन है कि नहीं, इसकी मैन्युफैक्चरिंग कहाँ हो रही है, इसकी चिप कौन बना रहा है। उन्होंने कहा है कि कांग्रेस चाहती है कि चुनाव आयोग ईवीएम की विश्वसनीयता और पारदर्शिता को देश और राजनीतिक दलों के सामने सुनिश्चित करे। ये यहाँ पर कांग्रेस के नेता दिग्विजय सिंह की तरफ से आया है बड़ा बयान बैठक के बाद। तो वहीं एक और बड़ी खबर जान लेते हैं। दिल्ली के डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया ने किया बड़ा दावा, कहा सीबीआई मेरे दफ्तर पहुंची, उनका स्वागत है। जी हां दोस्तों, खबर बताते चलें, दिल्ली के डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया के दिल्ली स्थित सचिवालय में सीबीआई ने छापा मारा। इस बीच उन्होंने दावा किया है कि सीबीआई को पहले भी कुछ नहीं मिला था और अब भी कुछ नहीं मिलेगा। दरअसल दोस्तों बताते चलें, दिल्ली के डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया ने एक ट्वीट कर दावा किया कि आज फिर सीबीआई मेरे दफ्तर पहुंची, उनका स्वागत है। इन्होंने मेरे घर पर रेड कराई, दफ्तर में छापा मारा, लॉकर तलाशे, गांव तक में छानबीन करा ली, मेरे खिलाफ कुछ ना मिला है और ना ही मिलेगा क्योंकि मैंने कुछ गलत किया ही नहीं है। ये कहना है दिल्ली के डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया का। इसके साथ ही एक और बड़ी खबर आ रही है महाराष्ट्र से। सांसद विधायक तोड़ने से पार्टी खत्म नहीं होती है, शिवसेना के दो फाड़ होने पर बोले हैं सांसद संजय राउत। जी हां दोस्तों, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में संजय राउत ने कहा कि शिंदे गुट और बीजेपी को तो जनता ही अब जवाब देगी। उन्होंने आगे कहा कि पीएम नरेंद्र मोदी बीजेपी चला रहे हैं, मोदी के मंत्रिमंडल विस्तार में शिंदे गुट के लोग शामिल होंगे के सवाल पर संजय राउत ने कहा है कि जो हमारे पास से चले गए वो अब बीजेपी की राजनीति करेंगे। इसके पीछे इरादा है कि महाराष्ट्र की राजनीति में शिवसेना को खत्म करो, ऐसा कभी भी नहीं होगा। आज भी पार्टी बाला साहेब ठाकरे के नाम से ही चलती है। महाराष्ट्र की जनता बीजेपी के इस खेल के खिलाफ है। विधायक और सांसद तोड़ने से पार्टी खत्म नहीं हो जाती है। संजय राउत ने आगे कहा है कि पार्टी के आधार कार्यकर्ता होते हैं, यह लोग जमीनी हैं, इस कारण बाला साहेब ठाकरे के लोग हमसे नहीं टूटेंगे। बीजेपी ने जो खेल किया है वो किसी भी कीमत पर नहीं चलेगा, अब इन लोगों को जनता जवाब देगी, ये कहना है संजय राउत का। एक और अपडेट आ रही है।
अखिलेश यादव तेलंगाना के मुख्यमंत्री केसीआर की रैली में होंगे शामिल। जी हां दोस्तों, आप लोगों को खबर बताते चलें, अखिलेश यादव ने कहा है कि उनको तेलंगाना के मुख्यमंत्री केसीआर की तरफ से रैली का निमंत्रण मिला है और वह रैली में शामिल होंगे। और वहीं अखिलेश यादव से राहुल गांधी के नेतृत्व में bharatjodoyatra में शामिल होने को लेकर के सवाल किया गया तो उन्होंने कहा है कि निमंत्रण मिला है, पार्टी के नेताओं के साथ में विचार करके इस पर फैसला करूंगा कि वहां जाना है या नहीं। दरअसल बताते चलें, भारत राष्ट्र समिति के अध्यक्ष और तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव राज्य से निकल करके अब देश की राष्ट्रीय राजनीति में हाथ आजमाने की कोशिश में जुटे हैं। उन्होंने तेलंगाना के खम्म में 18 जनवरी को भारत राष्ट्र समिति की विशाल जनसभा बुलाई है। केसीआर की सभा के लिए दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल, पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान, केरल के मुख्यमंत्री पिनराई विजयन और समाजवादी पार्टी के प्रमुख अखिलेश यादव को न्योता भेजा गया है। और इस विशाल रैली में 2 लाख से भी ज्यादा लोगों के जुटने की उम्मीद लगाई गई है। इसके साथ ही एक और बड़ी खबर जान लेते हैं। 2024 का लोकसभा चुनाव आ गया है, धोखा देने के लिए इन्वेस्टर्स मीट कर रही है भाजपा। अखिलेश यादव का योगी सरकार पर बड़ा हमला। समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव ने कहा है कि भाजपा सरकार का इन्वेस्टर मीट एक बड़ा धोखा है। 2024 का लोकसभा चुनाव आ गया है, भाजपा सरकार जनता को धोखा देने के जगह-जगह इसी तरह का आयोजन कर दिखावा करेगी। अब इतना ही नहीं, बीजेपी पर भड़कते हुए पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने कहा है कि महंगाई, बेरोजगारी चरम सीमा पर है, भाजपा झूठ बोलने में नंबर एक है। इस सरकार में किसी को भी काम नहीं मिल सकता है। जनता भाजपा को जवाब देगी, भाजपा साफ हो जाएगी। भाजपा कानून और संविधान को नहीं मान रही है, अब जनता इनका सफाया कर देगी। भाजपा सरकार में भ्रष्टाचार बहुत बढ़ गया है, ये कहना है अखिलेश यादव का। ये यहाँ पर दोस्तों इस समय की आज की तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार थे जो हमने आप लोगों तक पहुंचाए। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके पास में ही बने बेल के आइकन को जरूर दबाइएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।